Hi friends and welcome back to my YouTube channel. स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में एंड एक और नए वीडियो में। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही खास होने वाला है, स्पेशली होंडा लवर्स के लिए, क्योंकि आज के वीडियो में आपको Honda Livo BS6 की सारी जानकारी देने वाला हूँ। इस वीडियो में हम इस बाइक की सारी डिटेल्स कवर करने वाले हैं, तो पहले से वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। एंड फ्रेंड, इसके एंड में मैं आपको बताऊंगा कि इस बाइक के कौन से कौन से राइवल्स हैं एंड आपको कौन सी बाइक खरीदनी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो अगर आप नए हो मेरे चैनल पे तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरे वीडियो का एक पैटर्न रहता है। सबसे पहले हम बाइक के लुक एंड डिज़ाइन के बारे में बात करेंगे, फिर हम इसके इंजन एंड डिस्प्लेसमेंट के बारे में बात करेंगे, फिर मैं आपको इसके डायमेंशन एंड फीचर्स बताऊंगा एंड फिर हम बात करेंगे इसके परफॉर्मेंस के बारे में एंड लास्ट में हम बात करेंगे इसकी प्राइस एंड माइलेज के बारे में। तो चलिए सबसे पहले लुक एंड डिज़ाइन के बारे में बात करते हैं। तो बहुत ही सिंपल एंड डिसेंट लुक दिया गया है बाइक को। एंड मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपकी स्क्रीन के ऊपर जो वीडियो प्ले हो रहा है उसमें हमने आपको रेड कलर दिखाया है एंड इस बाइक में आपको चार कलर ऑप्शंस मिलते हैं। ब्लैक कलर आता है, ब्लू कलर आता है, मैट ग्रे कलर आता है एंड रेड कलर आता है। फ्रंट में आपको मिलता है halogen headlamp and tail light है, उसमें भी आपको बल्ब मिलता है। जो इंडिकेटर्स है उसमें भी आपको बल्ब मिलेंगे एंड थोड़े से फ्लेक्सिबल है जैसा कि आप देख सकते हैं। एंड अब प्लीज़ कमेंट करके बताओ कि आपको कैसा लगा इस बाइक का लुक। कमेंट करना भूलना मत। मेरे को पर्सनली साइड प्रोफाइल काफ़ी अच्छी लगती है, स्पेशली ये जो टैंक के ऊपर जो लीवो का स्टिकर्स है वो काफ़ी अच्छे लगते हैं एंड टैंक के ऊपर जो आपको होंडा की ब्रांडिंग मिल जाती है वो मुझे काफ़ी अच्छी लगती है एंड टैंक भी थोड़ा मस्कुलर है एंड काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके इंजन डिस्प्लेसमेंट की। तो आपको मिलेगा 109.51 cc का 4 stroke air cooled BS6 engine जो पावर प्रोड्यूस करता है 8.79 PS at 7500 RPM and 9.30 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करता है एट 5500 RPM and आपको यहाँ पे 4 गियर्स मिलेंगे। फ्रेंड्स, I wish कि होंडा ने यहाँ पे 5 गियर्स डाले होते, क्योंकि इसका जो प्रीवियस मॉडल आता था यानी कि BS4 model, उसमें भी हमको 4 गियर्स मिलते थे। तो मैंने ऐसा सोचा था कि जो BS6 model आएगा उसमें होंडा ने शायद अपडेट लाया होगा कि अगर 5 गियर्स होते तो काफ़ी अच्छा रहता, लेकिन यहाँ पे हमको मिलते हैं 4 गियर्स। तो अब बात करते हैं इसकी ब्रेकिंग की। तो यहाँ पे आपको फ्रंट एंड रेयर दोनों में मिलेंगे ड्रम ब्रेक्स एंड इसमें यहाँ पे CBS आपको मिलेगा, यानी कि कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम, यानी कि जो दोनों ब्रेक्स है फ्रंट एंड रेयर वो दोनों साथ में लगेंगे। तो ये बहुत ही अच्छी बात है राइडर की सेफ्टी के हिसाब से। अब बात करते हैं इसके सस्पेंशन सेटअप की। तो आपको फ्रंट में मिलेगा टेलीस्कोपिक फोर्क्स एंड जो रेयर है उसमें आपको मिलेंगे हाइड्रोलिक्स टाइप सस्पेंशन सेट। ये थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग है कि हमको यहाँ पे गैस टाइप सस्पेंशन नहीं मिलते।
लेकिन नो प्रॉब्लम, वो उतना कुछ बड़ा इश्यू नहीं है। अब टायर्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर्स मिलेंगे एलो व्हील्स के साथ and front and rear tyre है उन दोनों की साइज सेम है, that is 80 section 100 by 18। यहाँ पे I think थोड़े से बड़े टायर होते तो काफ़ी अच्छा रहता, क्योंकि जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो टायर है वो काफ़ी पतले हैं, लेकिन डेफिनेटली कंपनी ने कुछ सोच कर ही ऐसा किया होगा। डायमेंशंस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा 163 mm का, जो सीट हाइट है वो होगी 790 mm, यानी कि जो शॉर्ट राइडर्स है वो इस बाइक को आराम से राइड कर सकेंगे। एंड I also think कि जो लॉन्ग राइडर्स है उनको भी कोई दिक्कत नहीं आएगी इस बाइक को राइड करने में। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो आपको मिलेगी 9 लीटर्स की fuel tank capacity which is good. And इस बाइक का जो कर्ब वेट है वो काफ़ी कम है, that is 115 kg, यानी कि बहुत ही लाइट वेट बाइक है। आपको डेफिनेटली मजा आएगा इस बाइक को सिटी में राइड करने में, ऑल्सो ट्रैफिक में राइड करने में भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा analogue digital instrument cluster. Left side पे आपको स्पीड शो करेगी जैसा कि आप देख सकते हैं, एंड जो राइट साइड है वहाँ पे आपको फ्यूल गेज मिलेगा, टाइम दिखाएगा एंड ट्रिप मीटर मिलेगा। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ट्रिप मीटर एक ही मिलेगा। ये बहुत डिसअपॉइंटिंग बात है क्योंकि जो सुजुकी एक्सेस आती है, होंडा एक्टिवा जैसे स्कूटर्स आते हैं, उसमें भी आपको दो दो ट्रिप मीटर्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पे बाइक के हिसाब से ट्रिप मीटर एक ही मिलता है आपको, तो ये थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग हो सकता है एंड मेरे को ये पर्सनली अच्छा नहीं लगा। एंड अकॉर्डिंग टू मी बहुत ही कम इन्फॉर्मेशन मिलती है यहाँ पे, सो यहाँ पे थोड़ा सा कस्टमर को थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग फील हो सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस की, जो बहुत ही मैटर करता है एंड कोई भी बाइक है उसका परफॉर्मेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो रिफाइनमेंट के मामले में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी होंडा से, क्योंकि होंडा जानी जाती है रिफाइनमेंट के लिए। सो रिफाइनमेंट आपको काफ़ी अच्छा मिलने वाला है एंड बहुत ही स्मूथ बाइक है। इसकी सीट है वो भी काफ़ी वाइड है एंड इसकी जो कुशनिंग है वो काफ़ी अच्छी है एंड बहुत ही कंफर्टेबल सीट से आपको बैठने में दिक्कत नहीं आएगी एंड आपका जो पिलियन होगा वो भी इस बाइक में आराम से बैठ सकेगा। इस बाइक में कुछ चीज़ जो मुझे पर्सनली अच्छी लगती है वो है पिकअप। इसका जो पिकअप है वो काफ़ी अच्छा है, 110 cc के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा पिकअप मिलता है हमको। एंड जब भी आप ये बाइक राइड करोगे तो आपका डेफिनेटली ध्यान पिकअप पे जाएगा ही। इसका जो इंजन है वो काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी स्मूथ इंजन है इस बाइक का। जिनको डेली राइडिंग एंड कम्यूटिंग के लिए बाइक चाहिए वो लोग ये बाइक डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा ऑप्शन ही रहेगा उनके पास। सस्पेंशन थोड़े से स्टिफ है लेकिन वो उतना बहुत मैटर नहीं करते इस टाइप की बाइक्स में। टॉप स्पीड की बात करें तो ये बाइक अराउंड 110 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को टच करती है, which is good according to the bike. And आपको 80 की स्पीड तक कोई वाइब्रेशन फील नहीं होंगे, ये बहुत ही अच्छी बात। एंड बाइक बहुत ही लाइट वेट है जैसा कि मैंने आपको पहले बोला था, so it is very easy to handle in the city. इसकी जो स्विचेस के हैं उसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी एंड आपको किल स्विच भी मिल जाती है।
अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जिसको बाइक चाहिए डेली कम्यूटिंग के लिए एंड जो मोस्टली सिटी में ही आप राइड करते हो एंड आपको एक फैमिली बाइक चाहिए, आई I mean mean, आपके घर में कोई ओल्ड एज पीपल है, कोई लेडी है, उनके साथ आपको कभी कभी बाइक के साथ जाना होता है, तो डेफिनेटली ये बाइक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। अब इसके राइवल्स की मैं बात करूं जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था, सो इस बाइक के कॉम्पिटिटर्स हैं Hero Splendor Plus, Hero H F Deluxe, Honda Shine, Hero Glamour and Hero Passion Pro. ये सब कॉम्पिटिटर्स हैं इस बाइक के। एंड फ्रेंड्स, आने वाले वीडियो में डेफिनेटली कंपैरिजन वीडियो बनाऊंगा कि आपको ये बाइक परचेस करनी चाहिए या फिर जो मैंने अभी आपको कॉम्पिटिटर्स बोले उनमें से कोई बाइक परचेस करनी चाहिए। तो चलिए अब बात करते हैं इसकी माइलेज की। तो डेफिनेटली बाइक में आपको 60 टू 65 किलोमीटर का लीटर की माइलेज मिल जाएगी, जो बहुत ही सही है, काफ़ी अच्छी माइलेज है इस बाइक की। एंड ये फ्रेंड्स माइलेज मिलेगी जब आप अच्छे से चलाओगे। आप इसको रफ यूज़ करोगे तो आपको डेफिनेटली इतनी अच्छी माइलेज नहीं मिलेगी, यानी कि माइलेज है वो पूरा राइडिंग के ऊपर डिपेंड करता है। अब इसकी प्राइसिंग की बात करें तो मेरे सिटी यानी कि भुज की ऑन रोड प्राइस है रुपीज़ एटी वन थाउजेंड, जो परफेक्ट है मेरे हिसाब से। एंड आपकी जो सिटी है उसकी ऑन रोड प्राइस थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपनी सिटी का नाम बता सकते हो तो मैं उसका रिप्लाई में आपको वहाँ की ऑन रोड प्राइस बता दूंगा। तो फ्रेंड्स मैं करता हूँ यहाँ पर मेरा वीडियो एंड। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दो एंड अगर आप यहाँ तक आ गए हो तो आपको कमेंट किए बिना नहीं जाना है, आपको कमेंट डेफिनेटली करके जाना है। सब्सक्राइब करो मेरे यूट्यूब चैनल को इस तरीके से अच्छे अच्छे वीडियोस पाने के लिए एंड नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करो जिससे आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। एंड फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में कुछ भी पूछ सकते हो, अगर आपको कोई भी डाउट है आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो। शेयर करो ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye friends, take care and stay safe.